अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हम चैप्टर नंबर सेवन कर रहे हैं और चैप्टर नंबर सेवन का जो टॉपिक नंबर है that is seven point two. Seven point two की हेडिंग है some features of organic compounds. इनमें से हम फीचर्स में से नंबर फाइव पे पहुंच गए हैं, that is Isomerism. आज हमने टॉपिक करना है Isomerism. Isomerism एक सेपरेट क्वेश्चन की फॉर्म में भी आ सकता है कि what is isomerism, define it. इसके अलावा आपके इसी चैप्टर का जो आखिरी टॉपिक है वो भी Isomerism है। उसमें Isomerism की डेफिनेशन, Isomerism की टाइप्स और Isomerism की टाइप्स की एग्जांपल्स को डिस्कस किया गया है। लेकिन हम क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चन कर रहे हैं तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम सिर्फ Isomerism को सिंपली डिस्कस कर लेते हैं ब्रीफली कि ये क्या होता है। आइजो का लफ्ज़ जहाँ भी लिखा होगा इसका मतलब होता है same. Iso mean same. It means term Isomerism में हम जो भी डिफाइन करने जा रहे हैं उसमें सेम का वर्ड इस्तेमाल होगा। अब अगर हम इसको डिफाइन करें कि what is its definition, तो हम कहेंगे कि Isomerism एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कुछ molecules having same formula, formula same होगा बट डिफरेंट स्ट्रक्चर्स, और इस डिफरेंट स्ट्रक्चर्स की वजह से different physical, physical and chemical properties. जी, अब इस डेफिनेशन को हम एक एग्जाम्पल से अंडरस्टैंड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपके सामने दो फार्मूले लिखती हूँ। एक फार्मूला मैं लिखती हूँ आपके सामने C two H five O H, ठीक है। जब हम ये फार्मूला लिखते हैं तो इसका नाम है इथाइल अल्कोहल, यानी इथाइल अल्कोहल। फिर एक और फार्मूला मैं आपके सामने लिखती हूँ जो कि ईथर का है, वो हम लिखेंगे C H three O C H three. इसको हम डाई मिथाइल ईथर, इसका जो नाम है that is di methyl और ईथर। अब मैंने आपके सामने दो फार्मूले लिखे हैं, दोनों डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप के हैं। ये जो पहला लिखा मैंने, इसका फंक्शनल ग्रुप अल्कोहल है, और सेकंड जो लिखा इसका फंक्शनल ग्रुप ईथर है। अब फंक्शनल ग्रुप क्या होता है ये इंशाल्लाह मैं आपको इसी चैप्टर में बाद में बताऊंगी।
अब अगर देखें आप तो ये केमिकल फार्मूला इस केमिकल फार्मूले से बिल्कुल डिफरेंट है। मुख्तलिफ़ किस्म के फंक्शनल ग्रुप है। डेफिनेटली अल्कोहल की जो फिज़िकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ होंगी वो डिफरेंट होंगी डाई मिथाइल ईथर से। अब इनमें सिमिलैरिटी फिर क्या है? जो अभी हमने कहा ना कि सेम फार्मूला, अभी हम देखते हैं यहाँ तो दिखने में भी फार्मूला डिफरेंट आपको नज़र आ रहा है, लेकिन अगर आप नोट करें तो इसके अंदर, इस पहले वाले के अंदर इसमें कार्बन कितने हैं, यहाँ पे आप नोट करें टू, तो हम कार्बन के यहाँ लिख लेते हैं ये टू। इसमें हाइड्रोजन टोटल कितने हैं? इसमें हाइड्रोजन टोटल सिक्स हैं, फाइव ये वाले और एक ये वाला, कितने हो गए सिक्स। तो हम यहाँ पे एच लिखेंगे और यहाँ पे हम सिक्स लिख लेंगे। अब ऑक्सीजन कितने हैं, ये अकेला ऑक्सीजन है तो हम यहाँ पे ऑक्सीजन लिख लेंगे। It means ethyl alcohol का फार्मूला हम इस तरह से लिख सकते हैं C two H six O, यानी कार्बन टू, यहाँ पे भी टू दिख रहे हैं, कार्बन सिक्स, हाइड्रोजन सिक्स, यहाँ पे देखें फाइव और वन सिक्स और ये एक ऑक्सीजन। अब यहाँ आते हैं नीचे, अगर आप नीचे फार्मूले में आएँ तो आप ये देखेंगे कि इसमें कार्बन कितने हैं, अगेन आप देखें टू नज़र आ रहे हैं, कार्बन कितने हैं टू, एक ये वाला और एक ये वाला। अब यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे थ्री, तो कितने हैं सिक्स। फिर यहाँ पे एक ऑक्सीजन, यहाँ पे एक ऑक्सीजन। अब आप देखें कि जब इथाइल अल्कोहल को हम लिखें तो उसका फार्मूला बनता है सी टू एच सिक्स ओ, हर एटम की तादाद के लिहाज से। जब हम ईथर का करेंगे जिक्र तो ईथर का भी सेम फार्मूला बनता है। तो डेफिनेशन के अकॉर्डिंग Isomerism मीन कुछ ऐसे molecules that have the same formula. अब आप नोट करें इसका फार्मूला जो कि ये ग्रुप था और इसका दोनों का सेम है, बट डिफरेंट स्ट्रक्चरल, अ, उनको अरेंजमेंट कह लें, डिफरेंट स्ट्रक्चर, यानी इसका स्ट्रक्चर और है, इसका और है। स्ट्रक्चर का मतलब ये है different arrangement of atoms in space. It means हम कह सकते हैं कि आइसोमर्स ऐसे, ए, ऐसे होते हैं मॉलिक्यूल्स जिनका सेम फार्मूला होता है, same formula but different arrangement of each atom, different arrangement, different arrangement of atoms in space. उनमें मुख्तलिफ़ किस्म से अरेंजमेंट होता है, जैसे इसमें अरेंजमेंट और तरह का है, इसमें और तरह का है। फ़र्ज़ करें इसका पहले का अगर मैं आपको अरेंजमेंट दिखाऊं कि ये पहला कैसे है, तो इसमें एक कार्बन, दूसरे कार्बन के साथ मिली होती है, ठीक है, फिर ओ होता है और फिर एच होता है। अब इनकी वैलेंसियाँ पूरी करने के लिए तो हम यहाँ हाइड्रोजन लगाएंगे, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन और यहाँ हमने हाइड्रोजन लगा देना है। अब ये इसका अरेंजमेंट है, इसको हम कहते हैं that is ethyl alcohol. अब आते हैं दूसरे की तरफ, दूसरे में सी, फिर ये ऑक्सीजन ईथर लिंकेज के साथ ये सी। अब इसके यहाँ हाइड्रोजन लगेगा, यहाँ और यहाँ, इसमें भी यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन और यहाँ हाइड्रोजन लगेगा। आप नोट करें कि फार्मूला सेम है but there is a different arrangement of atoms. Atoms का यहाँ अरेंजमेंट मुख्तलिफ था, यहाँ मुख्तलिफ था। अरेंजमेंट डिफरेंट होने की वजह से ये दोनों एक दूसरे के आइसोमर्स हैं और इन दोनों की फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ एक दूसरे से डिफरेंट होती हैं। तो हम दोबारा से डिफाइन करते हैं, ऐसे molecule that have the same formula, ठीक है, but different structural arrangement, but different structure, but due to different structural arrangement उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट होती हैं। अब इनकी मुख्तलिफ़ किस्म की टाइप्स हैं Isomerism की ना, जो आपके कोर्स में है वो टोटल फोर टाइप्स हैं, इसकी फोर टाइप्स हैं। इसकी जो पहली टाइप है that is chain isomerism. इसकी जो दूसरी टाइप है that is positional isomerism, यहाँ ऐसा आएगा। तीसरी जो इसकी टाइप है that is functional group isomerism, और लास्ट वन जो है इसकी that is metamerism. जी, ये इसकी फोर टाइप्स हैं। इन फोर टाइप्स को हमने इंशाल्लाह इसी चैप्टर के एंड में डिस्कस करना है। यहाँ हम डिस्कस नहीं कर रहे, सिर्फ मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया है समझाने के लिए कि Isomerism इनफैक्ट होता क्या है। ओके, टेक केयर बेटा, अल्लाह हाफिज़।